नमस्कार प्यारे बच्चों, आज की डिजिटल क्लास में आप सबका स्वागत है। आज से हम सीखेंगे हिंदी सुरभि दो का सेमेस्टर टू, जिसका पाठ शुरू होता है पाठ नंबर आठ से। पाठ का नाम है Mujse dosti karogi. तो बच्चों, इस पाठ में है एक एलियन की बात की गई है, जो है वो एक इडली जैसे यान में आकर ये दो बच्चे हैं उसके पास आता है। ये दो बच्चों का नाम है mini और pinki, जो छत पे रात को टहल रहे होते हैं। तो वो देखते हैं कि पीछे है वो एक मैदान में इडली जैसा कोई वाहन है, यान है, वो उतर रहा है और उसमें से एक विचित्र जीव है वो बाहर निकलता है और वो है वो mini और pinki के पास आता है। mini और pinki को उसको देख के आश्चर्य होता है और वो उससे पूछे कि तुम कौन हो, तो वो अपना नाम ziba बताता है और बोलता है मैं कि मैं दूसरे ग्रह से आया हूँ और मुझे है वो तुमसे दोस्ती करनी है, क्योंकि मैं तुम दोनों को रोज खेलते देखता था। मेरे यहाँ पर मेरे जैसे कोई छोटे बच्चे नहीं, इसलिए मुझे है वो तुमसे दोस्ती करनी थी, इसलिए मैं तुम्हारे पास आया। तो mini और pinki है वो ziba को अपना दोस्त बनाते हैं और ziba है वो mini और pinki के साथ खेलता है और बाद में अपने ग्रह वापस चला जाता है और mini और pinki को भी अपने ग्रह आने का आमंत्रण देता है। ziba जब जाता है तो उसे उपहार मिलता है, उपहार यानी gift, और वो उपहार लेकर चला जाता है। तो चलो हम है वो कहानी सुनते हैं। गर्मियों के दिन थे, रात के दस बज रहे थे। भोजन करने के बाद mini और pinki अपनी माँ के साथ छत पर टहल रही थी। टहल रही थी यानी धीरे धीरे चल रही थी। उनके पिता किसी काम से कनाडा गए हुए थे। कुछ देर बाद माँ आइसक्रीम लेने नीचे चली गई। mini और pinki खेलने लगी। तो गर्मियों की छुट्टियों में जब mini और pinki छत पर टहल रही थी उसकी मम्मी के साथ, तो मम्मी को याद आया कि वो आइसक्रीम ले आए, इसलिए वो नीचे आइसक्रीम लेने गई और उसके पापा घर पर नहीं थे, वो कनाडा गए थे, इसलिए mini और pinki दोनों अभी छत पर अकेली थी। अचानक mini ने आसमान से इडली जैसी कोई बड़ी सी चीज अपनी ओर आते हुए देखी। mini चिल्लाई, pinki देखो कितनी बड़ी इडली। ये यान है वो इडली जैसा है, इसलिए mini को यह इडली लगी, इसलिए वो अचानक उस यान को देखकर चिल्लाई के pinki देखो यहाँ पर बड़ी इडली है।
पिंकी ने ध्यान से देखते हुए कहा, मिनी, यह इडली नहीं, उड़न तश्तरी है। उड़न तश्तरी यानी अंतरिक्ष यान। तो बच्चों, अंतरिक्ष यान यानी अंतरिक्ष यानी आकाश, यान यानी वाहन। तो आकाश में चलने वाला वाहन, उड़न तश्तरी यानी अंतरिक्ष यान। तो पिंकी ने बोला कि भाई ये इडली नहीं, ये तो एक प्रकार का यान है जो अंतरिक्ष में उड़ता है। उड़न तस्तरी मैदान में उतर गई। यान का दरवाज़ा खुला, उसमें से एक विचित्र यानी बहुत अलग प्रकार का प्राणी उतरा। वह मिनी और पिंकी के घर की ओर आने लगा। दोनों छत से उसे ही देख रही थी। इतने में उस प्राणी ने एक ऊँची कूद लगाई और सीधे छत पर पहुँच गया। तो ये विचित्र प्राणी है वो मिनी और पिंकी के घर तरफ़ आ रहा था और उसने एक छलांग लगाई और वो छलांग लगाते ही मिनी और पिंकी के पास पहुँच गया। मिनी ने डरते हुए पूछा, आप कौन है? उस प्राणी ने कहा, डरो नहीं, मेरा नाम जीबा है। मैं दुनि, दूसरी दुनिया से आया हूँ। वह देखो, उस नीले तारे पर मेरा घर है। तो जीबा है वो प्राणी का नाम है, यानी जो अंतरिक्ष यान से उतरा था वो प्राणी का नाम जीबा था और वो कहता है कि मुझसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। पिंकी ने सहसा साहस करके पूछा, आप यहाँ क्यों आए हैं? जीबा ने कहा, मैं यहाँ तुमसे दोस्ती करने आया हूँ। मैं रोज अपने घर से तुम दोनों को देखता था। मेरा भी तुम्हारे साथ खेलने का मन करता था। क्या तुम दोनों मेरे साथ खेलोगी? मीनी ने झट से कहा हाँ हाँ क्यों नहीं? लेकिन क्या तुम्हारा नहीं, आपका कोई दोस्त नहीं है? जीबा हंसकर बोला, मिनी, मुझे तुम ही कहो, मुझे अच्छा लगेगा। हाँ हमारी दुनिया में सब बड़े ही बड़े है, मेरा जैसा कोई बच्चा नहीं है, इसलिए मैं यहाँ आया हूँ। तो जीबा है, वो उसकी दुनिया में एक अकेला ही छोटा बच्चा था और जीबा को खेलने का मन बहुत था, पर उसकी दुनिया में कोई छोटे बच्चे नहीं थे, इसलिए वो मिनी और पिंकी के साथ खेलने आया, क्योंकि वो है रोज छत पर मिनी और पिंकी खेल रहे थे तो उसे देख रहा था। मेरे पापा ने मुझे यह खिलौना यान लाकर दिया था, इसी में बैठकर मैं तुम्हारे पास आ गया। पिंकी ने हैरान होकर पूछा, क्या तुम्हें यान चलाना आता है? जीबा ने हंसकर बोला हाँ यह मेरा यान है, यान यानी वाहन। मैं इससे वैसे ही सैर करता हूँ, सैर यानी घूमना घूमना। तो जीबा कहता है, मैं उसमें ऐसे ही घूमता हूँ जैसे तुम अपनी दो पहियों वाली, दो पहियों वाले यान में करते हो। मिनी को हँसी आ गई, बोली, उसे हम यान नहीं, साइकिल कहते हैं। तो ziba कहता है कि तुम जिस तरह अपनी साइकिल में घूमते हो, उसी तरह मैं इस यान में घूमता हूँ। आओ हमारे साथ खेलो। ziba ने पूछा, तुम दोनों अभी क्या खेल रही थी? mini ने बताया, हम अभी स्टापू खेल रही थी। तुम्हें कौन सा खेल पसंद है? ziba ने कहा, मुझे तो छुपने और ढूँढने का खेल पसंद है। तो mini और pinki है वो स्टापू का खेल खेल रहे थे, पर ziba को पूछा कि तुम्हें कौन सा खेल पसंद है? तो ziba को नाम नहीं आता था, इसलिए वो सिर्फ़ इतना बोला कि मुझे छुपने और ढूँढने का खेल पसंद है। इसे हम कहते हैं छुपम छुपाई। pinki ने कहा, ziba, उसे हम छुपम छुपाई कहते हैं। आँखों पर पट्टी बांधकर हम आँख मिचौली भी खेलते हैं। ziba ने फिर पूछा, तुम और कौन कौन से खेल खेलती हो? pinki ने बताया, ziba, हम पकड़म पकड़ाई, खो खो, रस्सी कूद जैसी बहुत सारे खेल खेलते हैं। इतने में mini और pinki की माँ आइसक्रीम लेकर आ गई। उन्होंने अपनी बेटियों को एक विचित्र प्राणी के पास देखते कहा। वह बहुत डर गई। pinki ने उन्हें ziba के बारे में बताया। माँ ziba से मिलकर बहुत खुश हुई। तो mini और pinki ziba के साथ खेल रही थी, इतने में माँ आई तो माँ है वो डर गई, क्योंकि उसे अपनी बच्चियों की चिंता होने लगी, क्योंकि एक विचित्र प्राणी है वो उसके पास खड़ा था। उन्होंने तीनों को आइसक्रीम दी। ziba को आइसक्रीम बहुत अच्छी लगी। कुछ देर तीनों खेलते रहे। फिर ziba ने pinki और mini को अंतरिक्ष के बारे में नई नई बातें बताई। mini ने पूछा, ziba, क्या तुम चाँद पर बैठी बुढ़िया और सफ़ेद खरगोश से मिले हो? यह सुनकर ziba हंसने लगा। उसने कहा, mini, चाँद पर कोई बुढ़िया नहीं रहती। वह न तो हवा है न पानी, इसलिए वहाँ न पेड़ पौधे हैं और न ही जीव जंतु। तो mini pinki के मन में एक बात थी कि चाँद पर है वो एक बुढ़िया रहती है, इसलिए उसने पूछा कि तुम चाँद पर रहती नहीं बुढ़िया और खरगोश को जानते हो? इसलिए ziba ने कहा, वहाँ कोई नहीं रहता क्योंकि वहाँ हवा भी नहीं है और पानी भी नहीं है, इसलिए पेड़ पौधे और जीव जंतु वहाँ नहीं रह सकते। वह केवल बड़ी बड़ी चट्टानों और गड्ढे है। सूरज की रोशनी के कारण ही चाँद रात में चमकीला दिखाई देता है। mini और pinki ने बड़े ध्यान से ziba की बात सुनी। रात बहुत हो गई थी। ziba ने कहा, pinki और mini, तुमसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। अब मुझे अपने घर जाना होगा। mini ने ziba को अपनी गेंद दी।
pinki ने ziba को अपनी गुड़िया दी। उपहार पाकर ziba बहुत खुश हुआ। उसने वायदा किया कि अगली बार वह उन सबको अंतरिक्ष की सैर कराएगा। इसके बाद ziba यान में बैठकर अपनी दुनिया की ओर चल दिया। तो बच्चों, यहाँ पर है वो कहानी खत्म होती है। यहाँ पर हमने देखा कि कैसे ziba है वो mini और pinki के साथ खेलने आता है और खेलकर जब जाता है तो mini और pinki है वो अपनी जो पसंदीदा चीज है वो ziba को भेंट में दे देती है, उपहार में दे देती है। तो इस पाठ से हमें यह सीखना चाहिए कि हमें भी है वो नए नए दोस्त बनाने चाहिए, जैसे, जैसे mini और pinki ने ziba को अपना दोस्त बनाया। हम सबको है वो एक दूसरे के साथ हिल मिल कर रहना चाहिए। तो बच्चों, यहाँ पर है वो पाठ खत्म होता है। अगले वीडियो में हम इस पाठ का स्वाध्याय सीखेंगे। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।